नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर विकास मल्होत्रा Lal Kitab Astro Centre channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, शरद पूर्णिमा का पर्व आने वाला है। शरद पूर्णिमा मां लक्ष्मी, चंद्रदेव, भगवान शिव, कुबेर और भगवान कृष्ण की आराधना करने का बहुत शुभ अवसर है। चंद्र की शुभ किरणें जब आपके आंगन में बिखरेंगी तब सभी खुशियां बरसेंगी और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद सभी देवताओं के साथ आपको मिलता है। धार्मिक मान्यता ये भी है कि शरद पूर्णिमा की रात चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है और इस रात अगर आप चंद्रदेव की आराधना करते हैं तो अगर आपका चंद्र कमजोर भी है तो चंद्र आपका इम्प्रूव होता है। जो चंद्र से संबंधित आपको समस्याएं हो रही हैं उसमें भी कमी आती है। और शरद पूर्णिमा की रात को ये मान्यता है कि माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं और जो भक्त उनकी पूजा करते हैं तो उनको माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है। तो आज के दिन चंद्र पूजन और माँ लक्ष्मी के पूजन की महत्वता बढ़ जाती है। तो इससे आपके मनोबल में वृद्धि, आपकी स्मरण शक्ति में बढ़ोतरी, आपको चंद्र से संबंधित कुछ बाधाएं आ रही हैं, घर में दारिद्र्य है, ये सब चीजें खत्म होती हैं। तो इसके लिए मैं एक उपाय आपके लिए लेकर आया हूं, आप इस उपाय को जरूर आजमा कर देखें। बस ध्यान ये रखिएगा, जिस विधि से मैं आपको ये उपाय बता रहा हूं आपको उसी विधि से ये उपाय करना है। इससे पहले कि मैं उपाय पर आपसे बात करूं, आपसे निवेदन करना चाहूंगा, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और बेल बटन को पुश करना ना भूलें। अगर किसी भी तरह का ज्योतिषीय परामर्श चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट्स पर विजिट करके appointment बुक कर सकते हैं। अब शरद पूर्णिमा की रात को जो ये उपाय आपने करना है उसमें आप सबसे पहले एक लोटा ले लेंगे। लोटा जो आपने लेना है, अगर हो सके तो चांदी का लोटा ही लें। अगर चांदी का लोटा आपके पास नहीं है तो स्टील का लोटा भी ले सकते हैं, और कोई लोटा मत लीजिएगा। अब इस लोटे में आप थोड़ा सा कच्चा दूध मिलाकर साइड में रख लीजिए। अब अगर आपके मंदिर में माँ लक्ष्मी की या माँ लक्ष्मी की और भगवान विष्णु की कोई मूर्ति है या फोटो है, उनके सामने थोड़े से चावल रखें। चावल खंडित नहीं होने चाहिए, ये कच्चे चावल रखने हैं आपने। इसके साथ ही कोई मिष्ठान आप उनको अर्पित करें और वहीं बैठकर अपने घर में सुख समृद्धि और धन आने के लिए प्रार्थना करें और ये प्रार्थना करें कि उनकी कृपा आप पर बनी रहे।
अब इस प्रार्थना करने के बाद एक मंत्र आपको बता रहा हूं, इस मंत्र का कम से कम नौ बार जाप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का नौ बार जाप करने के बाद उस वो जो चावल आपने रखे थे वो थोड़े से चावल उसमें से ले लीजिए और जो लोटा आपने बनाया था उसके अंदर वो चावल डाल दीजिए। इसी तरह से जो मिष्ठान आपने चढ़ाया था भगवान को, उसमें से थोड़ा सा मिष्ठान लेकर आप उस लोटे में डाल दीजिए। अगर आपको गुलाब का फूल मिल जाए तो एक गुलाब का फूल भी लोटे में डाल दीजिए। अब ये लोटा लेकर जब चंद्र उदय होता है आप चले जाएं और इस लोटे से आप चंद्रमा को अर्घ देंगे। ये चंद्रमा को अर्घ देते हुए आपको एक मंत्र का जाप भी करना है। मंत्र बहुत सिंपल है, ओम सोमाय नमः, ओम सोमाय नमः। इस मंत्र का आप कम से कम नौ बार जाप करें और चंद्रमा से भी प्रार्थना करेंगे आप कि आपके घर में दुख दारिद्र्य मिट जाए और सुख समृद्धि का वास हो। ये करने के बाद आप जो चावल बच गए आपके पास, जो आपने भगवान पे चढ़ाए थे, उनमें से थोड़े से चावल किसी सफेद पोटली में बांधकर अपने धन रखने के स्थान पर रख लें। बस इतना सा उपाय आप करके देखें, आपको इस उपाय का लाभ जरूर मिलेगा। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक करें और बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें। और हमारे वीडियोस कोई भी मिस ना हो तो अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद दोस्तों।